इस चैप्टर का सबसे मजेदार सेगमेंट, सबसे मजेदार, सबसे इंटरेस्टिंग, दिमाग लगाने वाला, challenging, forfeiture of shares. Forfeiture of shares, what do you mean by forfeiture of shares? Forfeiture of shares का मतलब होता है cancellation of shares due to non payment. Cancellation of shares due to non payment. आपने शेयर्स इशू करे, मल्टीपल स्टेजेस में पैसे आ रहे थे, application, allotment, first call, second call, application आ गई, नहीं दी शेयर होल्डर ने अलॉटमेंट मनी। अब आप क्या करोगे, आप उसको नोटिस भेजोगे कि भाई साहब आपके अलॉटमेंट मनी ड्यू है, आप प्लीज पैसे दे दें। नहीं आए पैसे, आपने रिमाइंडर भेजा, नहीं आए पैसे। तो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में पावर होती है आपके पास, स्पेसिफाइड होता है that you can forfeit the shares, cancel the shares in case of non payment. तो आप उसके शेयर्स कैंसिल कर सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा, जो पैसे मिल चुके हैं कंपनी को, एप्लीकेशन मनी तो मिली गई होगी ना, आगे क्या मिला क्या नहीं मिला, बट कुछ एरियर्स हैं और कुछ एप्लीकेशन मनी मिल चुकी है, उसके आगे हो सकता है अलॉटमेंट भी मिल गई हो, कॉल ना मिली हो, फर्स्ट कॉल भी मिल गई हो, सिर्फ सेकंड कॉल ना मिली हो, तो भी you have the power to forfeit the shares, क्योंकि कुछ तो पेंडिंग है। कैंसलेशन ऑफ शेयर्स, आपने नोटिस दे दिया उसको, उसने पैसे नहीं दिए, उसके बाद कंपनी शेयर्स को कैंसिल कर सकती है। तो जब शेयर्स कैंसिल होते हैं, जो पैसे दे चुका है शेयर होल्डर, वो पैसे जब्त कर लिए जाते हैं। तो टेक्निकली पैसे फोरफीट हो रहे होते हैं। फोरफीट कर लो इसका अमाउंट, फोरफीट हो रहा होता है पैसा, बट थियोरेटिकली हम टर्म क्या यूज करते हैं, forfeiture of shares. Technically पैसे फोरफीट हो रहे होते हैं, कैंसलेशन ऑफ शेयर्स हो रही होती है, और जो पैसे शेयर होल्डर दे चुका है वो पैसे, पैसे जो वो दे चुका है वो फोरफीट हो रहे होते, जब्त हो गए वो पैसे। तो सर ये तो कंपनी का फायदा हो गया, क्योंकि शेयर्स भी कैंसिल हो गए, अब वो शेयर्स कंपनी के हो गए वापस, किसी शेयर होल्डर के पास नहीं है। और जो अगर उसने दस रुपए में से चार रुपए दे दिए थे, पांच रुपए दे दिए थे, दो रुपए भी दे दिए थे, कुछ भी पैसा जो दे दिया था वो पैसा तो कंपनी ने फोरफीट कर दिया, तो कंपनी का प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ? हुआ कि नहीं हुआ? हुआ कि नहीं हुआ? प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ?
नहीं हुआ, ठीक है ना। हम सीखेंगे अभी कि नॉर्मल तो लगता है ना कि अभी तक तो जो मैंने बातें करी उस हिसाब से तो आपका आंसर होगा कि हाँ प्रॉफिट हुआ, क्योंकि जो पैसे आपने फॉरफिट कर दिए, शेयर्स उसके कैंसिल हो गए, उसके पास तो कुछ बचा ही नहीं, शेयर्स भी अब आपकी कंपनी के हो गए, जो पैसे आपने रिसीव किए थे वो भी आपके हो गए, आप कुछ वापस तो कर नहीं रहे, तो लगता है कि हाँ प्रॉफिट हुआ। बट कंपनीज एक्ट ने कहा नहीं, अभी प्रॉफिट नहीं हुआ, अभी प्रॉफिट नहीं हुआ, जो पैसा आपने फॉरफिट किया ना आप इसको अभी होल्ड करके रखेंगे, अभी यूज नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो शेयर्स फॉरफिट हुए हैं ये अभी आपको री इशू करने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे? री इशू करने पड़ेंगे। तो जब आप शेयर उसी इंसान को नहीं, मार्केट में किसी को भी आप री इशू कर सकते हैं, उसी ने लेने होते तो पहले ही पैसे दे देता, तो आप शेयर्स री इशू करेंगे पब्लिक को, और उस टाइम पे आप डिस्काउंट दे सकते हैं। Sir section 53 of companies act कहता है कि डिस्काउंट नहीं दे सकते, इशू के टाइम नहीं दे सकते, री इशू के टाइम दे सकते हैं। क्यों? इशू तो यार पूरा आपका सारे 5 लाख शेयर्स, 1 करोड़ शेयर, 100 करोड़ शेयर्स इशू हो रहे हैं, तो कंपनीज एक्ट ने कहा नहीं आप डिस्काउंट नहीं दे सकते, लॉ है। बट अब तो आपके बहुत लिमिटेड चार, मतलब बहुत छोटा फ्रैक्शन है जो पड़ा हुआ है, अब कहाँ से ढूंढोगे लोग? तो आपको कुछ ना कुछ मोटिवेशन देनी पड़ेगी, यार कोई बात नहीं डिस्काउंट पे री इशू कर दो, जल्दी से री इशू कर दो इनको। तो डिस्काउंट देना पड़ सकता है। अब डिस्काउंट देंगे तो कंपनी का नुकसान होगा, तो वो जो डिस्काउंट देंगे तो जो पैसा फोरफीट हुआ था उसमें से यूज करके डिस्काउंट देंगे। तो इसीलिए जब तक शेयर्स री इशू ना हो जाएँ तो जो आपने अमाउंट फोरफीट करा है उसको यूज नहीं कर सकते। तो हो सकता है ना डिस्काउंट देना पड़ जाए। डिस्काउंट का amount at the time of reissue can never exceed the amount forfeited. तो इन टोटल आपका लॉस नहीं हो सकता कभी, बट प्रॉफिट कितना होगा वो री इशू के बाद ही पता चलता है। FORFEITURE के टाइम जो आपने पैसा फोरफीट कर लिया वो प्रॉफिट नहीं है, it is a liability for the company, it is a liability for the company. Sir हमने थोड़ी ना किसी के पैसे देने हैं, पैसे नहीं देने, बट उस पर अभी रिस्ट्रिक्शन है कि ये पैसा अभी आप यूज नहीं कर सकते जब तक आप शेयर्स री इशू ना कर दें। Till that time it is a liability. फिर री इशू पे देखेंगे डिस्काउंट दिया कि नहीं दिया, अगर दिया तो उसमें से उतना पैसा यूज हो गया, जो बच गया एंड में आपके पास वो आपका प्रॉफिट है, और वो प्रॉफिट कैपिटल नेचर का होता है, वो प्रॉफिट जाएगा कैपिटल रिजर्व में। बहुत बहुत मजेदार कहानी है FORFEITURE एंड रीइशू की। FORFEITURE एंड रीइशू क्या आप ये लगा दें कि इस चैप्टर में सबसे दिमाग लगाने वाली चीज ही वही है, FORFEITURE एंड रीइशू। मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, बट छोटी-छोटी चीजों का ध्यान देना होगा।
एक एक करके आराम से पहले फोरफीचर अंडरस्टैंड करेंगे, फिर री इशू अंडरस्टैंड करेंगे, फिर एक साथ कहानी अप्लाई करेंगे, one thing at a time. तो कहानी शुरू हो रही है FORFEITURE OF SHARES से। तो FORFEITURE मतलब cancellation of shares due to non payment, बस इतना सा meaning clear. FORFEITURE OF SHARES में क्या-क्या केसेस हो सकते हैं, ध्यान से देखना। FORFEITURE OF SHARES, मैं दोबारा लिखूं, चलो। FORFEITURE में हम क्या-क्या केसेस कवर करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले हमें ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि कौन से शेयर्स फॉरफिट हो रहे हैं, कौन से शेयर्स फॉरफिट हो रहे हैं। सर कौन से शेयर्स फॉरफिट हो रहे हैं मतलब FORFEITURE जो हो रहा है शेयर्स का वो ओरिजिनली इशूड एट पार है या ओरिजिनली इशूड एट प्रीमियम है। तो इतना तो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं ना कि ओरिजिनली इशूड एट, जो आप शेयर्स फॉरफिट कर रहे हो वो आपने पार पे इशू करे थे या प्रीमियम पे, तो क्वेश्चन बता देगा shares of rupees ten each issued at par और इशूड एट प्रीमियम, क्वेश्चन ही बताएगा आपको। बट सबसे पहले ये ध्यान देना है कि जो शेयर्स आप फॉरफिट कर रहे हैं वो पार पे थे या प्रीमियम पे थे। हो गया आइडेंटिफाई। अगर पार पे थे तो बहुत खुशी की बात है, क्वेश्चन थोड़ा सा इजी हो गया। प्रीमियम पे थे तो आपको थोड़ा सा और ध्यान देना है। कैसा और ध्यान देना है कि वो प्रीमियम मिला कि नहीं मिला, प्रीमियम मिला कि नहीं मिला, premium received, premium not received. अब सर ये तो दिख जाएगा आराम से कि प्रीमियम है कि नहीं है। अब ये कैसे पता चलेगा कि प्रीमियम मिला कि नहीं मिला? वहाँ तो लिखा हुआ है दस रुपए में से चार रुपए दे दिए, हमें क्या पता कि उसने फेस वैल्यू करा, नहीं नहीं मैं तो पहले फेस वैल्यू दूँगा। ऐसा नहीं होता। जिस स्टेज के उसने पैसे दे दिए उस स्टेज पे प्रीमियम था तो मतलब प्रीमियम मिल गया। अब फॉर एग्जाम्पल उसने अलॉटमेंट मनी नहीं दी और प्रीमियम अलॉटमेंट पे था तो मतलब उसने प्रीमियम नहीं दिया, और उसने अलॉटमेंट मनी दे दी थी और प्रीमियम अलॉटमेंट पे था तो इसका मतलब प्रीमियम मिल चुका है। तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा आइडेंटिफाई करना। बट मैं कह रहा हूँ क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले ये चीजें आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी कि जो शेयर्स आप फॉरफिट कर रहे हो वो शेयर्स पार पे थे ओरिजिनली, ओरिजिनली री इशू की तो बात ही नहीं कर रहा मैं अभी। ओरिजिनली का मतलब ये होता है कि जो ओरिजिनली इशू हुए थे पब्लिक को तो वो पार पे इशू हुए थे या प्रीमियम पे। कोई भी डाउट?
तो पहले हम क्या करेंगे, forfeiture of shares originally issued at par, originally issued at par. Par का समझेंगे, फिर प्रीमियम को टच करेंगे। अभी मैंने आपको बेसिक ओवरव्यू दिया है, अभी आपके लिए एक ही कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है, forfeiture of shares originally issued at par. एक चीज समझ आ जाएगी तो हम दूसरे को टच करेंगे।